किसान भाइयों नमस्कार, मैं विपिन सिंह आप सभी भाइयों का आपके अपने चैनल INDIAN FARMING GYAN में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, जैसा कि अभी कुछ दिन पहले ही डीएपी खाद के दाम में एक सौ पचास रुपये की बढ़ोतरी की गई, यानी डीएपी के 50 किलो के बैग पर एक सौ पचास रुपये की वृद्धि की गई। पहले 50 किलो डीएपी बारह सौ रुपये में मिलती थी, जो अब 1350 रुपये हो गई। यूरिया की कीमत में कोई इजाफा नहीं किया गया है, यानी यूरिया अब भी एक बैग दो सौ सड़सठ रुपये में ही मिलेगी। जायद, खरीफ और रबी तीनों सीजन में डीएपी और यूरिया का इस्तेमाल किसान ज़्यादा करते हैं। बढ़ी हुई कीमत से किसान परेशान थे कि अब खेती पर लागत बढ़ जाएगी। किसानों की परेशानी को देखते हुए भारत सरकार ने किसानों को राहत देने के लिए केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में फर्टिलाइजर सब्सिडी बढ़ाने का फैसला लिया गया। इसके साथ ही खरीफ सीजन के लिए खाद के दाम नहीं बढ़ेंगे। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने बताया कि मंत्रिमंडल ने खरीफ सत्र के लिए फास्फोरस और पोटाश उर्वरकों के लिए साठ हज़ार नौ सौ उनतालीस करोड़ रुपए की सब्सिडी को मंजूरी दी है। तो किसान भाइयों, बढ़ी हुई डीएपी की कीमत को लेकर परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। डीएपी अब भी 50 किलो बारह सौ रुपये में ही मिलेगी। सरकार ने सब्सिडी बढ़ाकर बढ़ी हुई कीमत को कम करने का कार्य किया है। किसान भाइयों, जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।